नमस्कार किसान भाइयों, krishakmitra में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं fipronil टेक्निकल के बारे में। वीडियो शुरू होने से पहले आप krishakmitra चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। ज़्यादातर किसान भाई fipronil को regent के नाम से जानते हैं, लेकिन regent के अंदर जो टेक्निकल होता है वो fipronil 0.3% होता है।
Fipronil एक उपयोगी कीटनाशक है जो कि फेनिल फेरुल रासायनिक परिवार से संबंधित है। Fipronil को दो तरीकों से तैयार किया गया है, पहला दानेदार के रूप में और दूसरा तरल के रूप में। दानेदार fipronil हमें बाज़ार में जीरो दशमलव तीन प्रतिशत जी आर के रूप में मिलता है, जबकि
तरल fipronil हमें बाज़ार में पाँच प्रतिशत एस सी रूप में मिलता है। अब जानते हैं कि fipronil हमारी फसल में काम कैसे करता है और यह कीटों को कैसे मारता है। Fipronil एक कॉन्टैक्ट एंड सिस्टमेटिक टेक्निकल है। Fipronil कीटों की गाबा गेटेड चैनल को अवरुद्ध करके उनके स्नायु तंत्र को बिगाड़ देता है, जिसके कारण उनकी नाड़ियों एवं मांसपेशियों में अत्यधिक उत्तेजना पैदा हो जाती है। Fipronil एक शक्तिशाली अंतर्प्रवाही कीटनाशक है जो पौधों में पत्तियों एवं जड़ों द्वारा अवशोषित हो जाता है। यह जाइलम द्वारा ऊपर की ओर गति करता है तथा तने में छुपे हुए छेदक कीटों को मार गिराता है। Fipronil पानी एवं मिट्टी में बेहतर गतिशील है, जिससे इसका लंबे समय तक असर बना रहता है। अब हम बात करेंगे कि इनका उपयोग हम किन किन फसलों में कर सकते हैं। Fipronil की सिफारिश धान, गेहूं, गन्ने में लगने वाले तना छेदक, पत्ता लपेट, दीमक एवं छेदक जैसे हानिकारक कीटों के नियंत्रण हेतु की जाती है। Fipronil गन्ने में जड़ छेदक तथा तना छेदक के नियंत्रण के लिए लाभकारी है और इससे फसल लंबे समय तक हरी भरी बनी रहती है और फसल का अच्छा विकास होता है। इसका उपयोग धान में हरा फुदका, भूरा फुदका, तना छेदक, पत्ता मोड़क आदि कीटों को नियंत्रण करने के लिए किया जाता है और गेहूं में इससे दीमक पर नियंत्रण किया जाता है।
Fipronil दानेदार का प्रयोग गन्ने की फसल में 10 से 13 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से करना चाहिए।
Fipronil दानेदार का प्रयोग धान की फसल में साढ़े छः किलो से दस किलो के बीच एक एकड़ में करना चाहिए। गेहूं में दानेदार fipronil का प्रयोग आठ किलो प्रति एकड़ की दर से करना चाहिए। अब हम बताते हैं fipronil तरल पाँच प्रतिशत एस सी का किस मात्रा में प्रयोग करना चाहिए। Fipronil एस सी का प्रयोग गन्ने में 600 से 800 एम एल प्रति एकड़ की दर से करना चाहिए और इसे लगभग 200 लीटर पानी में इसका स्प्रे करना चाहिए। Fipronil एस सी का धान की फसल में 400 से 600 एम एल प्रति एकड़ की दर से प्रयोग करना चाहिए और कपास की फसल में fipronil एस सी का प्रयोग 600 से 80 एम एल प्रति एकड़ करना चाहिए। इसका प्रयोग हम गोभी में भी कर सकते हैं। गोभी में इसका 320 से 400 एम एल प्रति एकड़ की दर से प्रयोग करना चाहिए। इसका प्रयोग मिर्च में 320 एम एल से 400 एम एल प्रति एकड़ की दर से करना चाहिए।
अगर आप fipronil से बनी किसी भी कंपनी का कोई भी प्रोडक्ट ख़रीदना चाहते हैं तो हमने उनका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से वो प्रोडक्ट ख़रीद सकते हैं।
बस आज की वीडियो में इतना ही, फिर आएंगे एक और नई जानकारी भरी वीडियो के साथ। तब तक चैनल के साथ बने रहिए। krishakmitra चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और वीडियो को दूसरे किसान भाइयों के साथ शेयर करिए।